पंडित जी बताइए कि सोना कैसे हमारी लाइफ को अफेक्ट कर सकता है, क्योंकि हम तो देखते हैं किसी की शादी हो रही है तो दुल्हन को सोना दिया जाता है, मायके की तरफ से दिया जाता है, तो अब ऐसे में भी क्या किसी एक्सपर्ट से हम पहले राय लें?
देखो, ऐसा है, कुछ कानून ऐसे हैं जो महिलाओं के ऊपर नहीं लागू होते हैं, समझ रही हो?
जी।
लेकिन सोना तब महत्वपूर्ण होता है जब इसको उंगलियों में पहना जाता है। तब ये देखना चाहिए कि किसको सोना सूट करता है, किसको सोना सूट नहीं करता है।
जी।
लेकिन सोना अगर महिलाएं कानों में कुंडल, गले में हार, हाथ में कंकन और चूड़ियाँ, बाजूबंद, मांग टीका, ये सब अगर गहने धारण करती हैं तो वो किसी राशि की, किसी लग्न की कन्या हो, उनके लिए सब सूट करेगा। क्योंकि आदिशक्ति पराम्बा जगत जननी जगदम्बा माँ दुर्गा के बारे में मानस पूजा में आज जगत गुरु शंकराचार्य ने लिखा है, स्वर्णाकल्पित कुंडले श्रुतियुगे हस्तांबुजे मुद्रिका मध्ये सारसनानितंब फलके मंजीर मघ्रिद्वये हारो वक्षस कंकणोत्कण करत कारो कर द्वद्दके विन्यस्तम मुकुटम शिरस्य अनुदिनम दत्तोन्मदम स्तूयताम। तो सोना का गहना महिलाओं को पहनने के लिए कोई राशि उसी नहीं देखनी चाहिए, वो सब प्रकार के गहने कमर के ऊपर सोने के गहने पहन सकती हैं। ज्योतिष में सोना हर ग्रह से संबंध रखता है, लेकिन मुख्य रूप से सोने का संबंध गुरु ग्रह की ओर है। ये गुरु ग्रह की धातु भी है। सोना ऊर्जा के साथ साथ शरीर को गर्मी देता है। सोने में जहर को कम करने की क्षमता होती है। जिन लोगों को सोना सूट कर जाता है वो rank se raja बन जाते हैं। उनकी आर्थिक स्थिति में बेहतरी, बदलाव देखने को मिल सकता है। लेकिन जिन लोगों के लिए सोना शुभ नहीं होता है वो बार-बार दुर्घटनाओं के शिकार हो सकते हैं। जिन लोगों को हमेशा सर्दी जुकाम रहता है उनको अपनी सबसे छोटी उंगली में सोना सोना जरूर पहनना चाहिए। उससे उनके शरीर में थोड़ी गर्मी आएगी और सर्दी जुकाम की समस्या से निजात मिलेगी। देखिए, एक अलंकार हम लोगों को बचपन में पढ़ाया जाता था, सुवर्ण को खोजत फिरत कवि व्यभिचारी चोर। ये अलंकार है। सुवर्ण माने, यहाँ सुवर्ण के तीन अर्थ हैं। सुवर्ण माने सोना, सुवर्ण माने सुंदर अक्षर, सुंदर शब्द, और सुवर्ण माने सुंदर रूप। तीन शब्द एक ही सुवर्ण के यहाँ तीन अर्थ छिपे हुए हैं। सुवर्ण को खोजत फिरत, कवि कवि अच्छे अक्षरों के समूह को ढूंढता रहता है, अच्छे शब्दों को चयन करता रहता है। व्यभिचारी सुंदर रूप रंग को ढूंढता रहता है और चोर हर समय सोने के ताक में रहते हैं, कहाँ से सोना चुरा लूं। तो कहने का आशय ये है कि जब से सृष्टि की रचना हुई है आज तक सोने का महत्व तो हर समय इस धरती पर रहा है। देवेंद्राधिविरचितं सुरगणैरादाय सिंहासनम चंचत कांचन संचया प्रभृतम चारु प्रभा भास्वरम। कहने का मतलब, माता को अगर सिंहासन की भी कल्पना की जाती है तो सोने के सिंहासन की कल्पना की जाती है और किसी धातु के सिंहासन की कल्पना नहीं की जाती है। तो आदिकाल से सोना एक महत्वपूर्ण धातु रहा है। ये बात अलग है कि वृषभ, मिथुन और कन्या तुला, मकर कुंभ राशि के जातकों को सोना कम धारण करना चाहिए। मेष, कर्क, सिंह, धनु, मीन, इन राशि के वृश्चिक, इन राशि के लोगों को सोना ज़्यादा धारण करना चाहिए। जय मां विंध्यवासिनी।